तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा, जैसे कि दोस्तों आप लोगों को जानना है कि हमारे आधार कार्ड या किसी भी आईडी से कितने नंबर यहाँ पे चल रहे हैं और कौन-कौन से नंबर यहाँ पे एक्टिव है हमारे डॉक्यूमेंट से। तो आज की वीडियो में आप लोगों को इसके ऊपर बताऊंगा कि आप अपने आधार कार्ड के साथ सारे नंबर देख सकते हो। देखने के बाद में अगर आपको लगता है कि ये नंबर हम यूज नहीं कर रहे हैं तो आप उसको बंद भी कर सकते हो खुद से। वो कैसे कर पाओगे इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ।
दोस्तों
वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। अगर दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना, अपने दोस्तों के भी साथ जरूर शेयर कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो कभी ऐसा होता है जैसे कि आप लोगों ने अपने आधार कार्ड किसी भी डॉक्यूमेंट से सिम कार्ड काफ़ी सारे ले लिए हैं और आप लोग सिम कार्ड लेने जाते हो तो दोस्तों यहाँ पे ट्राई का एक यहाँ पे रूल है, जैसे कि दोस्तों नौ नंबर से ज़्यादा आप यहाँ पे नहीं अपने आधार कार्ड या किसी डॉक्यूमेंट से नहीं ले सकते हो। नौ नंबर ही इशू हो सकते हैं, ज़्यादा यहाँ पे हो नहीं सकते हैं। फिर आप लोग यहाँ पे चक्कर में पड़ जाते हो कि कौन कौन से वो नंबर हैं जिनको हम बंद करा लें और यहाँ पे नया सिम कार्ड ले लें।
कैसे
ऐसे नंबर देख कर और उसको खुद से बंद कर सकते हो। तो चलिए यार चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर, फिर आप लोगों को बताते हैं। दोस्तों आप लोगों को सबसे पहले आ जाना है किसी भी मोबाइल के ब्राउज़र में और आपको ब्राउज़र में यहाँ पे एक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, उस लिंक पे आप क्लिक करोगे तो आप ब्राउज़र में आ जाओगे। तो आप किसी भी ब्राउज़र में आने के बाद में इस लिंक को आप जैसे ही ओपन करोगे तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे टेलीकॉम कम्युनिकेशन का यहाँ पे एक वेबसाइट जारी किया गया है जिसके जरिए आप पता लगा सकते हो कि आपके आधार कार्ड से कितने मोबाइल नंबर चल रहे हैं और आप चाहते हो अगर उनको बंद करना तो आप वो भी यहाँ से कर सकते हो। तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे आप जो भी मौजूदा यहाँ पे जिस भी डॉक्यूमेंट का यहाँ पे नंबर यूज़ कर रहे हो मौजूदा टाइम, तो आप वो नंबर यहाँ पे डालना होगा। तो आप लोगों को यहाँ पे वो नंबर डालना है। फिर आप लोगों को आगे यहाँ पे ओटीपी आएगा, वो ओटीपी से आपको वेरिफिकेशन भी करना है। तो जैसे कि दोस्तों हम यहाँ पे एक नंबर डाल देते हैं जो कि हमारे पास है, एक डॉक्यूमेंट जो हमारा ही है जिससे हमने लिया है। वो नंबर डालने के बाद में फिर आप लोगों को आगे बताता हूँ। दोस्तों नंबर डालने के बाद में फिर आप लोगों को यहाँ पे रिक्वेस्ट ओटीपी पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपके उस नंबर पे ओटीपी जाएगा जो अभी आपने इसमें एंटर किया है। तो दोस्तों जैसे कि दोस्तों यहाँ पे हमने क्लिक कर दिया है और ओटीपी यहाँ जा चुका है। तो हम ओटीपी को यहाँ पे एंटर करेंगे। ओटीपी यहाँ पे आने के बाद में जैसे कि दोस्तों ओटीपी आ चुका है, यहाँ पे हम ओटीपी फिल कर देते हैं जो कि है फाइव नाइन। दोस्तों ओटीपी को हमने फिल कर दिया है। फिर आप लोगों को यहाँ पे वैलिडेट ओटीपी क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा नीचे आना है तो यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी सारे यहाँ पे इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है। तो दोस्तों इस नंबर पे जो भी यहाँ पे इस आधार कार्ड से जो भी नंबर यहाँ पे एक्टिव है जो यहाँ पे चल रहे हैं और यहाँ पे दोस्तों वो शो हो जाएंगे। जैसे कि एक नंबर ये शो हो रहा है दोस्तों और यहाँ पे कुछ नंबर शो नहीं हो रहे।
तो दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, अभी ये जो कोई वेबसाइट है वो यहाँ पे पूरी तरीके से काम नहीं कर रही है। मेरे साथ भी ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे इस टाइम अभी ये वर्क ना कर रही हो। मेरे यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स दोस्तों यहाँ पे लगभग चार से पाँच सिम कार्ड इशू हैं, जो कि यहाँ पे एक सिम कार्ड ही शो कर रहा है, जो कि मैं इसको यूज़ करता हूँ वो यहाँ पे सिम कार्ड यहाँ पे शो अभी कर रहा है। वैसे दोस्तों यहाँ पे हो सकता है इस वेबसाइट में भी प्रॉब्लम चल रही हो, तो हो सकता है आने वाले समय में ये प्रॉब्लम दूर हो जाए। वैसे दोस्तों वेबसाइट तो बिल्कुल यहाँ पे वर्क कर रही है, जो कि यहाँ पे दिखा भी रहा है, ठीक है। अभी ये वेबसाइट अच्छी तरीके से काम नहीं कर पा रही है, तो दोस्तों इनको चाहिए कि ये वेबसाइट को और अच्छा करें। तो जैसे कि मान लिया जाए हमने अपने दोस्त को यहाँ पे एक नंबर पे डालकर देखा था, यहाँ पे आधार कार्ड से नंबर काफ़ी चार सौ हो रहे थे। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ये वेबसाइट जो अभी आने वाले समय में हो सकता है ये काम करने लगे। और दोस्तों आप भी यहाँ पे कर सकते हो, शायद मेरे पास ही यहाँ पे इशू आ रहा हो, मेरे साथ ही ये इशू आ रहा हो, आप भी यहाँ पे चेक कर सकते हो। ये वेबसाइट पता कैसे लगाती है कि आपके आधार कार्ड से इतने नंबर इशूड हैं। जैसे कि दोस्तों जो भी आप मोबाइल नंबर डालोगे उसके जरिए से ये पता लगा लेगा कि इस डॉक्यूमेंट, इस नंबर पर ये डॉक्यूमेंट लगा हुआ है और इस डॉक्यूमेंट पर कौन कौन से नंबर चल रहे हैं। तो वो नंबर यहाँ पर ये ट्रैक कर लेता है और आपके सामने जो भी यहाँ पे रिजल्ट है वो आ जाते हैं। जैसे कि मान ली जाए ये नंबर है मेरे पास, मैं इसको यूज नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। अगर आप लोगों को ये नंबर आपको जो यूज़ नहीं कर रहे हो वो आप अगर शो होते हो, जैसे को काफ़ी दिन हो चुके हैं, जैसे कि या क्या आपका मोबाइल गिर गया हो तो आप इसको यूज़ करना छोड़ दिए हो, या किसी कारण आप इसको यूज़ नहीं कर रहे हो, जैसे कि ये नंबर आपको अगर शो होता है तो आपको क्या करना है, इसको बंद कैसे करना है, आप लोगों को यहाँ पर टिक करना है, ठीक है। ऐसा टिक आ जाएगा। टिक करने के बाद में फिर आप लोगों को यहाँ पे कुछ नहीं करना है, this is not my number, ठीक है, और this is my number not required. तो आपको कुछ नहीं करना है, इस नंबर को बंद करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे टिक करना है। टिक करने के बाद में आपको रिपोर्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। रिपोर्ट पे आप क्लिक करोगे फिर आपके पास यहाँ पे एक रेफरेंस नंबर होता है, ठीक है। वो रेफरेंस नंबर आपको यहाँ पे जनरेट हो जाएगा, उस नंबर को आप यहाँ पे कॉपी कर लेना, रेफरेंस नंबर दिया जाएगा, वो रेफरेंस नंबर आप अगर स्टेटस चेक करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे एंटर करना है, ठीक है। यहाँ पे जो आ रहा है, जो कि यहाँ पे वो आईडी यहाँ पे आपको जो रेफरेंस नंबर दिया गया है वो यहाँ पे आपको पेस्ट करना है और यहाँ पे रिपोर्ट स्टेटस पे आप लोग क्लिक करोगे तो आपको सारी डिटेल मिल जाएगी, ये नंबर कब बंद होगा, क्या यहाँ पे प्रोसेस चल रहा है, ठीक है। तो आप इस तरीके से यहाँ से अपने आधार कार्ड के साथ जितने भी मोबाइल नंबर इशूड कराए होंगे तो आपको यहाँ पे सारे शो हो जाएंगे। अगर आपको बंद करना है वो बस आपको क्लिक करना है और रिपोर्ट करना है और एक रेफरेंस नंबर दिया जाएगा, उससे आप अपने स्टेटस चेक कर सकते हो। चलिए दोस्तों यार कैसा लगा वीडियो तो यार प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। और यार इस वेबसाइट में अभी काम होना बाकी है, वेबसाइट आगे चल के अच्छा वर्क करने लगेगी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिएगा, बाय बाय।